दोस्तों, अगर आप अभी JAIIB exam के लिए तैयारी शुरू करते हैं तो क्या आप अभी तैयारी शुरू करके 30 दिन के अंदर अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, जो अक्टूबर 2023 में आपका एग्जाम ऑर्गेनाइज होने जा रहा है। तो इसी सेशन में मैं आपको बताऊंगा कैसे आसानी से आप हमारे साथ JAIIB October 2023 के एग्जाम को पहले ही अटेम्प्ट में क्वालिफाई कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो यहां पर आपके लिए 30 दिन है, सिर्फ 30 दिन। क्या 30 दिन काफी है, पर्याप्त है आपके एग्जाम के लिए? तो मेरे हिसाब से 30 दिन बहुत होता है अगर आप एक अच्छी स्ट्रेटजी बना के अपने एग्जाम की तैयारी करते हैं, क्योंकि JAIIB आपके वर्किंग में, आपके फ्यूचर में ग्रोथ लाता है। सो ग्रोथ लाता है जहां पर आपकी सैलरी इंक्रीमेंट होती है, आपकी वर्किंग में थोड़ा सा निखार आता है, क्योंकि आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पे पढ़ के सीखने को मिलती हैं। तो इन सब चीजों को अगर आप एक आसान वे में अपने साथ जोड़ना चाहते हैं तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा एक स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करनी पड़ेगी और आप अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर हम आपसे बात करें तो जो आपका 30 दिन का शेड्यूल है, सबसे आसान तरीका है, जो लॉन्ग टाइम पीरियड 30 दिन का शेड्यूल है, इसको सबसे पहले आप वीकली शेड्यूल में कन्वर्ट कर लीजिए और वीकली शेड्यूल को आप डे वाइज कन्वर्ट कर लीजिए, क्योंकि जब आप छोटे-छोटे टुकड़ों में अपने चीजों को डिवाइड कर लेते हैं तो उस टारगेट को अचीव करना आसान हो जाता है, और जब आसान हो जाता है, आप अचीव कर लेते हैं एग्जीक्यूशन के बाद, तो आपको मिल जाती है सक्सेस। सो इसी सक्सेस को आप आसान तरीके से अपने साथ लेके चल सकते हैं, यानी जो आपने अपने शेड्यूल को तैयार किया है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डेज वाइज और फिर वीक वाइज और फिर 30 डेज के हिसाब से अपने शेड्यूल को निकाल लीजिए दोस्तों, ठीक है। Select, select timing according to you, यानी यहां पर अगर हम बात करें तो आपके पास एक वर्किंग कल्चर होता है जहां पर आपको सुबह से शाम तक अपने बैंक में समय देना होता है। सो आपको अपने हिसाब से, अपनी कन्वीनियंट के हिसाब से अपने लिए टाइम शेड्यूल निकालना है, जहां पर आप वीक डेज में डेली 3 घंटे अपनी प्रिपरेशन के लिए निकाल लीजिए इन 30 दिनों में, और जहां आपका वीकेंड होता है दोस्तों, उस वीकेंड में आपको अपने लिए 6 आवर्स एटलीस्ट निकालने होंगे, जिससे कि आप अपने सिलेबस को कवर कर पाएंगे और आप अपने एग्जाम के लिए बैठ पाएंगे, तैयार हो पाएंगे। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं हमारा जो टारगेट है, why target October 2023 JAIIB exam, क्यों इतनी पावर, इतनी फोर्स के साथ मैं कह रहा हूं कि अक्टूबर 2023 जो JAIIB exam है उसको आप क्वालिफाई कर सकते हैं। रीजन, इस बार आपने देखा होगा iibf ने 2023 में JAIIB एग्जाम का सिलेबस रिवाइज किया है। रिवाइज करने के साथ साथ उन्होंने तीन पेपर को चार पेपर में कन्वर्ट किया है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो आपके जो पेपर ऐड हुए हैं वो उतने ज्यादा टिपिकल नहीं है। थोड़ा सा अगर आपके लिए जो पार्ट होगा मेहनत करने वाला वो इंडियन इकोनॉमी और इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है, जैसा कि आपने मई 2023 के एग्जाम में देखा है दोस्तों, ठीक है। सो आपके लिए चूंकि जब भी सिलेबस रिवाइज होता है तो पेपर का पैटर्न उतना टफ नहीं होता है जितना कि हम अपेक्षा या आशा करते हैं। दूसरा पॉइंट यह है कि iibf ने जब इस बार रिवाइज किया है सिलेबस तो जो नेगेटिव मार्किंग है उसको अभी के लिए कुछ समय के लिए हटा दिया है और नेगेटिव मार्किंग ना होने की वजह से आप ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये दो बहुत अच्छी बातें हैं जिनका फायदा आप अपने एग्जाम में इस बार उठा सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ आपको मैं बताता चलूं कि आपके पेपर जो चार पेपर हैं, paper one Indian economy Indian financial system जहां पर टोटल 45 यूनिट्स हैं, पेपर टू पीपीबी जहां पर टोटल 53 यूनिट्स हैं, पेपर थ्री एएफएम जहां पर टोटल 35 यूनिट्स हैं और paper four retail banking wealth management जहां पर टोटल 30 यूनिट्स हैं। अब इन यूनिट्स को अगर आप देखेंगे तो हर एक यूनिट में चार मॉड्यूल हैं दोस्तों। कितने मॉड्यूल हैं? चार मॉड्यूल हैं। और उन चार मॉड्यूल को अगर हम अपनी प्रिपरेशन के लिए समय निकालें तो जैसा पहला पेपर है Indian economy Indian financial system, वहां पे अगर आप देखोगे तो module A, module B, module C और मॉड्यूल डी। मॉड्यूल ए के लिए कम से कम आपको सात से आठ घंटे निकालने पड़ेंगे दोस्तों। मॉड्यूल बी के लिए कम से कम आपको पांच से छह घंटे निकालने पड़ेंगे और मॉड्यूल सी के लिए कम से कम छह घंटे आपको निकालने पड़ेंगे। मॉड्यूल डी के लिए टोटल बारह घंटे। तो अगर आप तीस दिन की स्ट्रेटेजिक प्लानिंग कर रहे हैं तो डेली अगर आप एक घंटा भी देते हैं Indian economy Indian financial system को तो आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा थर्टी आवर्स में। कितने आवर्स में दोस्तों? थर्टी आवर्स में आप कवर कर सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मिलते हैं, जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज मिलते हैं, जो इंपॉर्टेंट आपको लगता है कि हाँ ये न्यूमेरिकल के पार्ट हैं जिनको हमें लिखना चाहिए, इनके शॉर्ट नोट जरूर बनाते जाइएगा, जिससे कि आपकी जो भी तैयारी आपने की है वो आपके रिवाइज करने में आसान हो जाएगी दोस्तों। साथ ही साथ अगर हम पेपर टू की बात करते हैं, जो हमारा पेपर टू पीपीबी है, वहां पे मॉड्यूल ए बारह घंटे और मॉड्यूल बी बारह घंटे। रीजन क्यों, क्योंकि जो हमारा पीपीबी है वो थोड़ा सा जो मॉड्यूल ए और बी है बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वहां पे यूनिट्स भी थोड़ी सी ज्यादा है, जिसकी वजह से आपको इन दोनों मॉड्यूल पे ज्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि यहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। मॉड्यूल सी के लिए आठ घंटे और मॉड्यूल डी के लिए कम से कम दस घंटे। सो यहां पर अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा Indian economy Indian financial system से ज्यादा समय अगर मॉड्यूल वाइज हम देखें तो हमें पीपीबी को देना पड़ता है, यानी थर्टी डेज आपको डेली वन पॉइंट फाइव आवर्स अपने स्पेंड करने पड़ेंगे अपनी प्रिपरेशन पे, जहां से आप 45 आवर्स को कवर करेंगे 30 डेज में। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आपका जो पेपर थ्री है एएफएम, यहाँ पर थोड़ा सा मॉड्यूल कम है, सॉरी यूनिट कम है, तो मॉड्यूल ए के लिए आठ घंटे, मॉड्यूल बी के लिए सात घंटे एटलीस्ट, और मॉड्यूल सी के लिए टेन आवर्स, मॉड्यूल डी के लिए फाइव आवर्स। यहाँ पर एक आध घंटा आपका एक्स्ट्रा लग सकता है। रीजन, कुछ लोग कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं होते, जहां पे अकाउंटिंग की बात थोड़ी सी लगती है कि हाँ हमें समझने में समय लग रहा। तो टोटल यहाँ पे भी अगर आप थर्टी डेज वन आवर देंगे तो आवर्स कंप्लीट हो जाएगा। अब ये जो थर्टी आवर्स आ रहा है डेली के हिसाब से आपको देना है, वीक में आप अलग अलग बांट के देंगे, ये आपकी चॉइस है क्योंकि आपको अपना टाइम मैनेजमेंट देखना है। Module A retail banking wealth management paper four जो नया ऐड किया गया है उतना टफ नहीं है, क्योंकि जो बैंकिंग हम अपनी प्रैक्टिस में करते हैं या जो बैंकिंग एज अ कस्टमर हम बैंक से गेन करते हैं वही रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट में है। थोड़ा सा पार्ट एडिशनल है जहां पर हमें जरूरत होती है पढ़ने की और समझने की। सो मॉड्यूल ए चार घंटे सफिशिएंट पर्याप्त होते हैं क्योंकि यहाँ पे चार ही यूनिट हैं दोस्तों। मॉड्यूल बी की बात करें तो सबसे बड़ा मॉड्यूल है और इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है और इस मॉड्यूल में आपको कम से कम आठ घंटे देने पड़ेंगे। मॉड्यूल सी की बात करें तो पांच घंटे और मॉड्यूल डी की बात करें तो पांच घंटे आपको स्पेंड करने पड़ेंगे, यानी बाईस से तेईस या चौबीस घंटे में आप अपना पूरा module retail banking wealth management का कवर कर सकते हैं। और एक अच्छी बात यह भी है कि पंद्रह अक्टूबर के बाद आपके एग्जाम के पहले जो रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट का एग्जाम है उसमें पर्याप्त समय दिया गया है, सो आप वहां पे मॉक भी रिवाइज कर सकते हैं। यानी जो शुरुआत का समय है वो अपने आप तीन पेपरों को दे सकते हैं, जहां पर आई ई I F S की बात होगी, जहां पर पीपीबी की बात होगी और जहां पर एएफएम की बात होगी। लेकिन जब हम पेपर फोर के लिए जाएंगे तो हमारे पास पर्याप्त सफिशियंट टाइम है आपके एग्जाम के बीच में और थर्ड पेपर के बीच में, यानी थर्ड और फोर्थ पेपर के बीच में पर्याप्त समय है, सो आप उस समय को भी यूटिलाइज कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, देखिए अब आपका जो पहला पेपर है वो आठ अक्टूबर को होगा, यानी आपको सबसे पहले जो अपनी स्ट्रेटजी तैयार करनी है वो Indian economy Indian financial system के अकॉर्डिंग करनी है। और यहां पर कंसेप्ट बेस्ड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, सो आप इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। इसके साथ साथ चौदह अक्टूबर को आपको पीपीबी का पेपर मिलेगा, यानी आपके पास आठ के बाद नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चार दिन होंगे दोस्तों, जहां पर आप अपनी जो पीपीबी की तैयारी है उसको पॉलिश कर सकते हैं, मॉक्स अटेम्प्ट कर सकते हैं और जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं उसको रिवाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट डे फिफ्टींथ अक्टूबर को एएफएम का एग्जाम होगा, सो यहां पर आपको समय नहीं मिल रहा है, सिर्फ आपको एक बार समय मिलेगा देखने का ऊपर ऊपर से, तो इसकी तैयारी भी आपको आठ अक्टूबर के पहले ही करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप देखें तो रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट आपका उनतीस अक्टूबर को ऑर्गेनाइज किया जाएगा, यानी पंद्रह तारीख के बाद। ठीक है दोस्तों, सो चौदह दिन कम से कम तेरह चौदह दिन मिलेंगे जहां पर आप पूरा रिटेल बैंकिंग वेल्थ मैनेजमेंट एक अच्छी तरह गो थ्रू हो सकते हैं। जितना भी पढ़ाया गया होगा, आपने पढ़ा होगा, उसको आराम से पढ़ सकते हैं। सो ये स्ट्रेटजी अगर आप यूज करते हैं तो कहीं ना कहीं आप फर्स्ट अटेम्प्ट में अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे।
अब यहाँ पर जब भी मैं अगर तैयारी करता हूं तो सबसे इंपॉर्टेंट है मेरा अपने ऊपर फेथ, बिलीफ, विश्वास, है ना। सो दो चीजें क्रिएट होती हैं, एक डाउट। डाउट हमेशा आपके दिमाग में कंफ्यूजन पैदा करेगा, जो कि आपको सही दिशा में जब आप तैयारी कर रहे हैं तो उसको तैयारी करने से रोकेगा। लेकिन अगर हम वही बात करें बिलीफ की, विश्वास की, तो फेथ एक ऐसी चीज होती है जो आपके अंदर ताकत और कॉन्फिडेंस भर देती है, और वो कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं आपको अपनी प्रिपरेशन में बेस्ट स्ट्रेटजी बनाने में मदद करता है, और आप अपने चाहे बड़ा सिलेबस हो उसको भी कंसाइज फॉर्म में तैयार कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, सो आपको अपने ऊपर क्या रखना पड़ेगा, बिलीफ रखना पड़ेगा, जिससे कि आप क्या बना पाए, बेस्ट स्ट्रेटजी बना पाए। ठीक है दोस्तों, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो JAIIB MCQ cracker batch हम आपके लिए लेके आ गए हैं, आपकी इतनी सभी मेहनत को आसान करने के लिए, जहां पर आपको बहुत बड़ा सिलेबस नहीं देखना पड़ेगा, हर एक यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उन यूनिट से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज और न्यूमेरिकल्स या केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज आपसे पूछे जा सकते हैं, वो सब इस बैच में हम आपके साथ लेके आ रहे हैं। तो ये जो बैच है एमसीक्यू क्रैकर बैच, ये टारगेट कर रहा है JAIIB 2023 exam को, और ये बेस्ड होगा रिवाइज सिलेबस, जो कि iibf का रिवाइज सिलेबस है दोस्तों। और यहां पर हम आपसे अगर बात करें तो हम आपको 100 प्लस डीपीपीज भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे कि हर यूनिट को आप प्रैक्टिस कर सकें, यानी हर यूनिट की तैयारी पढ़ने के बाद आप प्रैक्टिस कर सकें। लाइव लेक्चर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे यहां पर सब्जेक्ट स्पेशल स्पेशलाइज्ड फैकल्टीज के द्वारा, और ये जो फैकल्टीज हैं जो PW के साथ आपके साथ जुड़ रहे हैं, उनके पास 12 प्लस ईयर का एक्सपीरियंस है अपने एग्जाम में, और परफेक्टनेस के साथ वो आपको पढ़ाएंगे। अगर आपसे ये लाइव सेशंस मिस हो जाते हैं सो घबराने की कोई बात नहीं है, वर्किंग है, कभी आपके पास टाइम हो सकता है उस टाइम पर्टिकुलर टाइम पे, कभी नहीं, क्योंकि क्लासेस शेड्यूल पे चलती है, तो आपको मिलेंगी रिकॉर्डेड क्लासेस, यानी जो भी लेक्चर आपके लिए तैयार किया गया है वो आपके लिए अवेलेबल रहेगा रिकॉर्डेड क्लासेस के फॉर्म में। और अगर इसके बाद आपके पास डाउट क्रिएट होते हैं, और होने भी चाहिए क्योंकि जो अच्छी प्रिपरेशन करते हैं उनके पास डाउट्स आएंगे कंसेप्ट से रिगार्डिंग, सो आपके लिए 24/7 हम आपके लिए लेके आते हैं डाउट सेशन इस बैच में, जहां पर आप अपनी क्वेरीज को, अपने डाउट्स को जैसे ही हमारे पास तक पहुंचाएंगे और हम और हमारी बेस्ट टीम आपके पास आपका सोल्यूशन पहुंचाएगी एज फास्ट एज पॉसिबल। तो अगर हम बात करें दोस्तों, यहां पर आप हमसे डायरेक्ट भी जुड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल के थ्रू JAIIB CAIIB wallah पर, और यहां मतलब इस टेलीग्राम का भी लिंक नीचे सेशन के नीचे दिया गया है। और साथ आपको बता दें जो हमारा एमसीक्यू क्रैकर बैच है उसका भी लिंक आपको इसी सेशन के नीचे दिया गया है। सो अपनी टफ जो शेड्यूलिंग है, प्लानिंग है, उसको और आसान आप कर सकते हैं हमारे साथ, और हम आपके लिए टारगेट करते हैं 60 plus marks in your exam October 2023।